न्यूस तक स्वागत करता है करनाटक तक का गया है कोई महिला को सबसे बड़ा योद्दा बता रहा है तो कोई कह रहा है कि मां से बढ़ कर कोई नहीं हाला कि वाइरल वीडियो पुराना है ये वीडियो साल 2019 में सामने आया था लेकिन सोचल मीडिया पर एक बार फिर से वाइरल हो रहा है डेली मेल के मताब एक वीडियो वियत नाम का है जहां एक बाइक पर तीन लोग कहीं जा रहे होते हैं महिला अपने बच्चे के साथ पीछे बैटी होती है जबकि एक शक्स बाइक चला रहा होता है तभी बीच सड़क पर बाइक को एक कार टकर मार दीती है जिससे बाइक का बैलन्स भी गड़ जाता है और महिला अपने बच्चे के साथ नीचे गिर जाती है इसी बीट सामने से तेज रवतार में एक ट्रक आ जाता है महिला का बच्चा ट्रक के नीचे आने ही वाला था कि वो छपत्रा मार कर उसे खीच लेती है ट्रक आगे निकल जाता है और बच्चे की जान बच जाती है सोशल मीडिया पर इस घटना का वीडियो खूब बाइरल हो रहा है यूजर्स महिला की सरहाना कर रहे हैं वीडियो को ट्वीटर पर वाइब 15 के अकाउंट से शेर किया गया है जिसे 50 लाग से ज्यादा बार देखा जा चुका है गजब में अगली खबर एक जुगाड़ू गाड़ी की है जिसका वीडियो बिजनसमैन आनंद महिंदरा ने शेर किया है वैसे अक्सर जब सडक पर जुगाड़ू गाड़ियां गुजरती है तो रहा चलती लोगों की नजरे इस पर टिक ही जाती है अब जिस जुगाड़ू गाड़ी की हम बात कर रहे हैं उसका पूरा लोग F1 रेस कार जैसा है जिसके आगे दो बड़े बड़े पहिये हैं और पीछे एक पहिया हाला कि देखने वालों के लिए ये वीडियो इसलिए मज़ेदार है क्योंकि यूवक इस F1 रेस जुगाड़ गाड़ी से डेरी का बिजनेस करता है यानि वो इस गाड़ी से दूद सप्लाई करता है वीडियो में ड्राइवर भी उसी अंदाज में इस गाड़ी को स्पीड से चला रहा है जिस तरह से F1 ड्राइवर चलाता है वीडियो को शेयर करते हुए आनंद महिंदरा ने लिखा ये जो गारी है मुझे लगता है कि ये सडक नियमों का पूरा पालन नहीं करती होगी लेकिन मुझे उम्मीद है कि उसका जुनून ये सब करवाता होगा लंबे समय बाद ऐसी अच्छी चीजे देखने को मिली है मैं इस रोड वारियर से मिलना चाहता हूँ गजब में आखरी खबर एक 29 साल की लड़की की है जो साल में करोडों रुपे कमा लेती है वो भी एक साथ 6 काम करके पिछले साल उसने freelance writing, influencer sponsorship, e-book sales, course sales, ad revenue और affiliate revenue के जरिए 3 करोड रुपे से ज्यादा की कमाई की थी काम उमर में ही वे 3 घर भी खरीद चुकी है CNBC.com पर Alexandra Fasolo ने अपने अनुभवों के बारे में बताया उन्होंने कहा कि साल 2018 में फीवर पर freelance writing और दूसरे काम के जरिये उन्होंने 2 करोड से ज्यादा रुपे कमाई उनके काम में क्लाइन्स के लिए vlog, press release और website content लिखना शामिल है उन्हें फीवर प्रो website के जरिये काम मिलता है Alexandra Fasolo Instagram पर भी काफी active रहती है वो खुद को freelance fairy कहती है फिलहाल इंटरनेट पर इस लड़की और उसकी कमाई की चर्चा जोरो पर है न्यूस तक बिरू उनके काम मिलता है